हेलो, वेलकम तो माई चैनल, यह एक्सरसाइज है 2.3 बहुपत का, पॉलिनोमाइल्स का, अब दिखते है कोशन नमबर 3 को, यह कोशन इंपोर्टेंट है थोड़ा सा, सो कोशन इस प्रकार है कि यदि 3x4 प्लस 6x3 माईनेस 2x2 माईनेस 10x माईनेस 5 के अन्य सभी सुन्यक ज्याद कीजिए, यदि इसके 2 सुन्यक माईनेस रूट अडर 5 बाई 3 और रूट अडर 5 बाई 3 है तो, मतलब इस बहुपत का यहाँ पे 2 सुन्यक और रेडि दिया हूआ है, इन दोनो सुन्यकों के सहता से हमें इस बहुपत का और क्या-क्या सुन्यक हो सकता है वो निकालना है, तो सबसे पहले इन दोनों बहुपत की साहता से मतलब स्वारी इन दोनों सुनेक की साहता से हम लोग गुननखन निकालेंगे तो एक हो जाएगा लिख सकते हैं कि x प्लस रूट अंडर 5 बाइ 3 और एक लिखेंगे x माइनेस रूट अंडर 5 बाइ 3 यह लिख सकते हैं तो यह देखिए किसके फॉर्मूला में आ गया a-b और a-b के फॉर्मूला में आ गया तो इसका फॉर्मूला जो होता है वो होता है a-b-2 यानि a-b-2 को a-b इन्टू a-b लिखा जाता है तो यहाँ पे है a x प्लस रूट अंडर 5 बाइ 3 इन्टू x माइनेस रूट अंडर 5 बाइ 3 तो अब क्या करेंगे यह जो बहुपत निकला है x2-5 बाइ 3 इस बहुपत से इस बहुपत को हम लोग भागा देंगे मतलब x2-5 बाइ 3 से इस बहुपत को भागा देंगे तो सबसे पहले x square से क्या गुना करेंगे कि 3x पर घात फोड आ जाए तो अगर हम लोग x square के साथ 3x square को गुना करते हैं x square के साथ plus 3x square को गुना करते हैं तो 3x पर घात 4 आ जाएगा फिर minus 5 by 3 को 3x square के साथ अगर गुना किया जाए तो minus 5x square आएगा जो कि हम लोग यहाँ पर लिखेंगे minus 2x square के नीचे तो क्या होता है symbol change होगा plus है तो minus minus है तो plus minus 3x पर घात 4 और plus 3x पर घात 4 कट हो जाएगा यहाँ पर बचेगा plus 6x cube यहाँ हो जाएगा plus 3x square और यहाँ पर है minus 10x और minus 5 अब x square के साथ क्या गुना करेंगे कि plus 6x cube आजाए तो अगर हम लोग यहाँ पर x square के साथ प्लस 6x को गुना करते हैं तो 6x into x square तो 6x cube हो जाएगा तो plus 6x cube और minus 5 by 3 से 6x को अगर गुना करते हैं तो minus 10x आएगा तो minus 10x को minus 10x के नीचे लिखेंगे तो symbol change होगा plus है तो minus minus है तो plus minus 6x cube plus 6x cube कट गया plus 10x minus 10x भी कट गया तो यहाँ क्या बचा plus 3x square और यहाँ बचा है minus 5 अब x square के साथ क्या गुना करेंगे कि plus 3x square तो x square के साथ हम लोग plus 3 को गुना करेंगे तो plus 3x square और minus 5 3 के साथ अगर 3 को गुना करते हैं तो minus 5 आएगा अगर minus 5 by 3 से 3 को गुना करते हैं तो यह 3 कि यह 3 कट हो जाएगा minus 5 पाएगा minus 5 तो plus है तो minus minus है तो plus minus 3 x square plus 3 x square कट minus 5 प्लस 5 भी कट तो बचा 0 तो हमें एक भागफल का बहुपत मिला जो की है 3 x square plus 6 x plus 3 यह बहुपत मिला तो इस बहुपत को हम लोग अब मध्य भीवक्त करेंगे तो मतलब बीच बाला जो सैंक्या है मतलब 6 x को दो भागों में भीवाजित करेंगे मध्य पक्विवक्त करलाता है यह तो 3 x square अब तो 6 x को दो भागों में बाटना है तो 6 x को लिख सकते हैं plus 3 x और plus 3 x plus 3 x हो जाएगा 6 x और plus 3 तो अब देखेंगे इन दोनों में common और इन दोनों में common तो 3 x square plus 3 x में common है 3 x यहां बजिया x और यहां बजिया 1 बस अब 3 x plus 3 में common देखेंगे तो इसमें common है 3 यहां बजिया x और यहां बजिया 1 तो x plus 1 और यहां बजिया 3 x plus 3 तो दो बहुपद मिल गए हां से एक x plus 1 और यह 3 x plus 3 अब इन दोनों बहुपद की सहाता से हम लोग सुन्यक निकालेंगे तो लिखेंगे यदि x plus 1 is equal 0 तो x बड़ाबर minus 1 अब दूसरे बहुपद को लेते हैं यदि इस बहुपद को 3 x plus 3 is equal 0 तो x बड़ाबर हो जाएगा minus 3 by 3 तो यह भी कट हो जाएगा तो होगा minus 1 मतलब अता इस बहुपद का जो बहुपद था 3 x पे घाद 4 plus 6 x को minus 2 x square minus 10 x minus 5 का और तो बहुपद हो सकता है वो है minus 1 और minus 1 तो बहुपद मतलब दो सुन्यक हो सकता है minus 1 और minus 1 तो दो सुन्यक निकल गए तो यह था question number 3 जो कि बहुत important था और chapter 2.3 तो अगर आप तो को अच्छा लगे तो please like कीजे ज्यादा से ज्यादा शेयर करने की कोशिश कीजे जिन्हों न अभी तह हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल सब्सक्राइब भी कर ले ले तो कीजारे घ्यादा से पतले से जल से जल से जल से तो आपटा से जल समय कि तो SUब्सक्राइब जल כई कि अर्दी जल से जल सिस्दूरा झाल सी एकी कि जल समय को अडेे तो ले जल सूव네요